हेलो दोस्तों, Education Ka Adda चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। और दीक्षा ऐप में निष्ठा प्रशिक्षण 2 नवंबर से प्रारंभ हो गया है और प्रारंभ होने के साथ ही साथ इसके सर्वर में भी जो है बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना जो है हमारे शिक्षक साथियों को करना पड़ रहा है। कई प्रकार की समस्याएँ आ रही हैं। कई शिक्षक साथियों के मोबाइल पर कोर्स दिखाई नहीं दे रहा है तो कई का लॉगिन नहीं हो रहा है और कुछ ऐसे शिक्षक भी हैं जिनका लॉगिन तो हो गया लेकिन जो वीडियोस हैं वो जो है प्ले नहीं हो रहे हैं। आइए आज हम देखते हैं इस वीडियो में कि जिनका लॉगिन नहीं हो रहा है या जिनको कोर्स दिखाई नहीं दे रहा है वो शिक्षक क्या करें। तो सबसे पहले आप जाइए यहाँ पर कोर्स पे, कोर्स में क्लिक करें तो इस प्रकार ये कोर्स हमको दिखाई देने लग जाते हैं। यदि किसी के में मेरे कोर्स दिखाई नहीं दे रहे हैं तो आप जाइए, ये जो थ्री लाइंस हैं इसको क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए लॉग आउट करें दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको लॉगिन करें ये ऑप्शन आएगा, इसको आप क्लिक कीजिए और लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम में जाइए, अपने राज्य का चयन कीजिए और प्रारंभ में आपने यदि अपने कर्मचारी कोड के माध्यम से लॉगिन किया था तो उसी प्रक्रिया के माध्यम से आप लॉगिन करें, या आपने मोबाइल नंबर के माध्यम से यदि किया था तो मोबाइल नंबर के थ्रू आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। एक बार जब आप लॉगिन कर लेंगे तो आपको ये जो है कोर्स में आप क्लिक करेंगे तो मेरे राज्य के कोर्स जो है आपको दिखाई देने लग जाएगा। उसके बाद फिर आप एक एक मॉड्यूल को इस प्रकार क्लिक कीजिए और सीखना जारी रखें, इसको दबाइए और ये मॉड्यूल है उसको आप पूरा करें। अब बात करते हैं ऐसे शिक्षक साथियों की जिनका जो है लॉगिन नहीं हो रहा है या लॉगिन होने के बाद ये कोर्स आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। देखिए आप जो है इस प्रकार आपको ये जो तीन मॉड्यूल अभी आए हैं इसका लिंक जिन साथियों के जिन साथियों के मोबाइल में ये कोर्स दिखाई दे रहे हैं आप उनसे मांग सकते हैं, या मैं भी जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये तीनों मॉड्यूल के लिंक आपको दे दूंगा। लिंक पर आप इस लिंक को सीधा सीधा ऐसा क्लिक करेंगे और यहाँ पर ब्राउज़र आ जाएगा। आप अपने दीक्षा ऐप की सहायता से उसको खोलेंगे। देखिए हम तैयारी कर रहे हैं, ऐसा आएगा और कोर्स में भाग लीजिए। आप यहाँ पर भी क्लिक करके कोर्स को पूरा कर सकते हैं। तो आप जो है लिंक के माध्यम से व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर जो ये लिंक आपको आसानी से मिल जाएगा। यदि नहीं मिलता है तो आप ऐसे साथी जिनके मोबाइल में खुल रहा है वहाँ पर शेयर का ऑप्शन आता है, जैसे देखिए कोर्स में भाग लीजिए यहाँ पर है, तो ये शेयर का ऑप्शन आता है, ऐसे आप जो है शेयर करा सकते हैं और अपना ये जो तीनों मॉड्यूल है उसको आप पूरा कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारे ऐसे साथियों की जिनका जो है पंजीयन इस पर नहीं हो पा रहा है। कई साथी ऐसे हैं जो लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके लिए कुछ यहाँ पर उपाय दिए गए हैं। जैसे कल ही जो है इसके बारे में एस सी आर टी से एक लेटर जारी हुआ है। कुछ ऐसे शिक्षक हैं जो अकादमिक सदस्यों के लिए डाइट के बी आर सी हैं, सी एस सी हैं, शिक्षक और शाला प्रमुखों को जिन्हें तकनीकी समस्या आ रही है उनके लिए पंजीयन कैसे करें। तो आपको लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम करके देखना है और यदि नहीं हो पा रहा है तो आप जो है सीधा सीधा देखिए Diksha dot G O V dot in ये आप जो है वेबसाइट खोल लें और इस पर एक्सप्लोर दीक्षा को क्लिक करके अथवा प्रोफाइल पर क्लिक करें और लॉगिन करके अपनी विवरण अच्छी तरह जांच लें। किसी भी तरह की विसंगति हो तो उसे एडिट करके ठीक कर लें। लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम से लॉगिन करने पर विवरण जांचने की आवश्यकता नहीं है और कोर्स में क्लिक करके आप जो है यहाँ पर भाग ले सकते हैं। साथ ही साथ एक और विकल्प यहाँ पर बताया गया है, निष्ठा प्रशिक्षण 2020-21, इसका ये वेबसाइट लिंक है Diksha dot G O V dot in. इस पर एक्सप्लोर दीक्षा को हमको क्लिक करना है और टीचर, आप टीचर के रूप में टीचर को सेलेक्ट करें, अपना राज्य और जिला का चयन कर लें, उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करें और लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम पर क्लिक करें एवं लॉगिन करें। जो शिक्षक लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम पर लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं वे डायरेक्ट कर सकते हैं रजिस्टर हियर. यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा रजिस्टर हियर का ऑप्शन है। तो रजिस्टर हियर में अपने मोबाइल नंबर से आप पंजीयन, मोबाइल नंबर से आप अपने मोबाइल नंबर से पंजीयन करें। आपके पास जो ओटीपी आएगा वो दर्ज करें और अपने मोबाइल नंबर एवं स्वयं के रखे गए पासवर्ड से आप लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने कक्षा और विषय का चयन करें, फिर से टीचर का सिलेक्शन करें और अपने नाम को सेलेक्ट कर प्रोफाइल को क्लिक करें और अपना पूरा विवरण जो है इसमें दर्ज करें। दर्ज करने पर जो है क्लिक करें, फिर से आप टीचर और छत्तीसगढ़ चुनें, विवरण दर्ज करें और आपके विद्यालय का नाम, यूडाइस तथा आप, आपका टीचर आईडी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे सावधानी से दर्ज करें। इसे फोटो खींचकर रख लें जो आपके पंजीयन का साक्ष्य होगा।
तो आप जो है जिन लोगों के में बिल्कुल भी लॉगिन नहीं हो पा रहा है, ऐसे शिक्षक जो है रजिस्टर करके भी लॉगिन कर सकते हैं। अभी सर्वर में परेशानियां चल रही हैं, इस वजह से कई लोगों के मोबाइल हैंग हो जा रहा है। तो आप यह भी कर सकते हैं कि अपने मोबाइल को आप बंद कर दीजिए, 10 मिनट के लिए बंद रहने दीजिए, उसके बाद आप फिर से जो है उसको ओपन करें और चालू करके देखें, जिससे कुछ परेशानियां आपकी इससे भी सॉल्व हो सकती हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो जरूर लाइक करें, शेयर करें और Education Ka Adda channel को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।